श्री राम दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल पे। मैं रोहित आप सभी के साथ। और देखिए, अब मैंने आप सभी के सामने बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन किया। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, कल ये मैंने आप सभी के सामने इस जगह ट्रेंड लाइन ओपन किया था और इस ट्रेंड लाइन पे हमने काम किया था। मैंने आपको समझाया भी था कि ये ट्रेंड लाइन किस तरीके से काम करते हुए आपको दिखाई दे रही है। अगर आपने मेरा वीडियो कल का पूरा देखा है तो आपको पूरा बात समझ में आया होगा। कि मैं दो पैटर्न आपको दिखाना चाहूँगा। सबसे पहले अगर आप ये देखोगे तो ये देखिए चार तारीख से लेके आपका अभी तक देखिए सोलह तारीख तक है ये पैटर्न, ठीक है। और इसके पहले भी देखिए ये पैटर्न मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये मैं देखिए छोटा करना चाहूँगा इस जगह। इन पैटर्न को भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखने को मिलेगा ये पैटर्न आपका बीस तारीख से लेके आपका देखिए चार तारीख तक है। यहाँ पे हमने क्या बात की थी कि वही बाजार इस जगह देखिए नीचे की साइड आ जरूर रहा है, लेकिन आपका बाजार नीचे की साइड खरीदारी देखने को मिलती है, ऊपर के लेवल पे आपको बिकवाली देखने को मिलती है। कल ही बात की थी मैंने। यहाँ पे अगर आप देखोगे जो गिरावट आपको देखने को मिली थी, जो कि अभी मैं आपको दिखाऊंगा आज के जो चार्ट चार्ट पैटर्न में, वहाँ पे भी जो आपको पैटर्न देखने को मिला है। अब देखिए, जब ये बाजार इस जगह काम करता था वो पैटर्न था आपका पैंतीस हज़ार के आसपास का, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी देखिए बाजार किस लेवल से गिरा था, ये वाला लेवल आपको दिखाई देगा, ये पैंतीस हज़ार का लेवल है। देखिए ये आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पे लिखा है ये पैंतीस हज़ार, इस लेवल से गिरा था और बाजार में एक बड़ी तेज़ी आपको देखने को मिली, जो कि आपको कहीं ना कहीं इस जगह जो तेज़ी देखने को मिली थी वो हज़ार पॉइंटों के आसपास की देखने को मिली थी, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखिए इसी पैटर्न को देखे हुए तो यहाँ पे देखिए देखने को मिलेगा कि बाजार देखिए ये गिरावट आपको देखने को मिली, जो कि पहले भी आई थी। यहाँ पे इसने सपोर्ट बनाया पैंतीस हज़ार छः सौ के आसपास का। ऊपर का जो आपका रजिस्टेंस था, ये वाला जो रजिस्टेंस था ये था आपका छत्तीस हज़ार दो सौ के आसपास का। आज का अगर आप देखोगे तो इसका जो हाई है वो हाई कौन सा हाई है, देखिए यहाँ पे छत्तीस हज़ार दो सौ के आसपास का हाई है। यानी अब जो बाजार में रजिस्टेंस दिखाई दे रहा है वो छत्तीस हज़ार दो सौ का दिखाई दे रहा है, जो कि पहले भी इसमें बना था, ठीक है। बाजार में अगर आप देखोगे पहले भी इसमें गैप नहीं दिखाई दे रहे थे, अभी भी इसमें गैप नहीं दिखाई दे रहा है। जबकि आज अगर आप देखोगे तो आज इसमें कितनी बड़ी आपको गैप अप देखने को मिली, या अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे 150 पॉइंटों की गैप अप आपको देखने को मिली। लेकिन लास्ट मोमेंट में अगर आप देखोगे तो बाजार देखिए लास्ट मोमेंट पे आपको पूरा गैप भरते हुए नीचे की साइड दिखाई दिया। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि बाजार देखिए चाहता है कि जितना काम है नीचे का, जितना भी काम हो रहा है वो आज के आज ही उसको निपटाया जाए, कल के लिए उसको नहीं छोड़ा जाए। क्योंकि अगर ये गैप आपका छूट जाएगा नीचे की साइड तो फिर बाजार को आपको नीचे की साइड आना ही पड़ेगा, राजी नहीं गैर राजी आना पड़ेगा। तो अब यहाँ पे क्या रजिस्टेंस हमको दिखाई दे रहा है छत्तीस हज़ार दो सौ का। तो देखिए हमको यहाँ पे दो बातें पता चली हैं। सबसे पहली बात हमको पता चली है कि जो ऊपर का रजिस्टेंस है वो इस जगह देखिए छत्तीस हज़ार तीन सौ के आसपास है। हम इस जगह देखिए सौ पॉइंटों का और ज़्यादा कुशन ले रहे हैं, ठीक है। हम सौ पॉइंटों का और ज़्यादा कुशन ले रहे हैं इस जगह, क्योंकि हम ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते।
और नीचे की साइड जो हमारा सपोर्ट दिखाई दे रहा है, इस जगह जो सपोर्ट मैं दिखाना चाहूँगा छत्तीस हज़ार का, ओनली छत्तीस हज़ार का इस जगह हमको सपोर्ट दिखाई दे रहा है। यानी अगर मैं बात करूँ तो बाज़ार आपका 300 पॉइंट में इस जगह काम करता हुआ आपको देखने को मिल सकता है। ये आपका नीचे का सपोर्ट है और ये आपका ऊपर का रजिस्टेंस है, ठीक है, ये आपका दोनों कॉलम है। अब इसमें काम कैसे करना है वो अपन समझते हैं इस जगह, ठीक है। देखिए आप मुझे एक चीज़ और बताइए, जो मैं चार्ट पैटर्न आपको बताता हूँ उस चार्ट पैटर्न को आप बाद में अपने जाके, आपके पास लैपटॉप हो या मोबाइल हो या आपके पास डेस्कटॉप हो, आप उस पर जाके देखते हो कि नहीं देखते हो। जो लोग देखेंगे जिसको, जो लोग देखेंगे इसको, उसको प्रॉफिट बनेगा। जो लोग नहीं देखेंगे वो जो बस इसके ऊपर ही है कि हाँ भाई वीडियो देख लिया सब हो गया, उनका प्रॉफिट नहीं बनेगा। आपको चार्ट देखना पड़ेगा भाई। आप अगर ये कॉल और पुट के भरोसे ही मार्केट में रहते हो तो आपका पैसा नहीं बनेगा, बिल्कुल नहीं बनेगा ये पैसा। आपको मेहनत करना पड़ेगा मार्केट के अंदर, क्योंकि जो पैसा देता है वो मेहनत का देता है बाज़ार, बिना मेहनत का नहीं देता। अब बाज़ार में अगर आप देखोगे तो आपको कंडीशन में समझाता हूँ। अगर बाज़ार इस जगह छत्तीस हज़ार तीन सौ के ऊपर जाता है, ठीक है, ओपनिंग आपकी होना चाहिए इस जगह छत्तीस हज़ार दो सौ के समथिंग। ओपनिंग आपकी हुई छत्तीस हज़ार दो सौ। देखिए जहाँ पे जो आपकी कैंडल है, अब ये मत पूछना है कि ये कैंडल कैसा है, क्योंकि देखिए पंद्रह मिनट का चार्ट है तो पंद्रह मिनट का कैंडल देखना है। जो चार्ट है उसके बारे में बात हो रही है तो वही कैंडल है। यहाँ पे आपकी ओपनिंग हुई किस पे, ओपनिंग हुई आपकी छत्तीस हज़ार दो सौ पे और क्लोजिंग हुई आपकी छत्तीस हज़ार तीन सौ पे। तो ये आपका क्या हो गया, बुलिश पैटर्न हो गया। तो यहाँ पे आप क्या बाइंग कर सकते हो, सीई बाइंग कर सकते हो। फिर आपके जो ऊपर की साइड के टारगेट आपको जो देखने को मिलेंगे वो अपन टारगेट के बारे में बात कर लेते हैं। कम से कम आपको 200 से लेके 300 पॉइंट के टारगेट आपको देखने को मिलेंगे। यानी अगर मैं बात करूं तो छत्तीस हज़ार छः सौ के समथिंग आपका बाजार जाने के लिए तैयार हो जाएगा। और टारगेट में अगर मैं बात करूं इस जगह तो टारगेट आपको जो देखने को मिलेंगे, पहला टारगेट आपका छत्तीस हज़ार चार सौ, दूसरा टारगेट आपका देखिए इस जगह छत्तीस हज़ार पाँच सौ और तीसरा टारगेट आपका छत्तीस हज़ार छः सौ। ठीक है, मैंने बिल्कुल राउंड फिगर में देखिए इस जगह टारगेट आपके लगा के रखे हैं तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। फिर से मैं इस जगह समझा देता हूँ कि इसके ऊपर क्लोजिंग अगर देता है जब भी आपका मार्केट बुलिश होगा। अब देखिए यहाँ पे बाज़ार अगर नीचे की साइड ओपन हो जाता है, अपन देख लेते हैं इस जगह अगर बाज़ार नीचे की साइड ओपन होता है तो उस कंडीशन में हमको क्या करना चाहिए। मान लीजिए कि आपका बाज़ार गिरावट के साथ ओपन हो गया क्योंकि मार्केट आपका ऑल टाइम हाई पे बंद हुआ है, ये आपका ऑल टाइम हाई है, ठीक है। इस जगह मान लीजिए अगर आपका नीचे की साइड ओपन हो जाता है, जो कि आपका देखिए छत्तीस हज़ार के आसपास अगर नीचे की साइड आपका बंद होता है, ऑल टाइम हाई नहीं है, नीचे की साइड अगर ओपन होता है तो वहाँ पे आप सीई बाइंग कर सकते हो। क्या बाइंग कर सकते हो, सीई बाइंग कर सकते हो।
क्योंकि इस लेवल पे आपका रिस्क कम हो जाता है। क्यों हो जाता है? जो कॉल आपको अभी ऊपर की साइड सौ रुपये का मिलेगा, मान लीजिए कोई कॉल है ऊपर की साइड सौ रुपये का मिलेगा, वो नीचे जाके आपका कम से कम इस जगह तीस रुपये के आसपास मिल जाएगा। यानी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ से जो आपका रिस्क है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा, ठीक है, काफ़ी कम हो जाएगा रिस्क आपका। कहाँ सौ रुपये कहाँ तीस रुपये, तो यहाँ पे आपका रिस्क काफ़ी हो जाएगा कम। अगर आपको बाज़ार नीचे की साइड मिलता है तो बिल्कुल सीई बाइंग कीजिए इस लेवल पे। और यहाँ पे जो स्टॉप लॉस होगा वो पचास पॉइंट होगा, छोटा सा स्टॉप लॉस, यानी अगर मैं बात करूँ इस जगह बिल्कुल छोटा सा स्टॉप लॉस आपको लगा के काम करना है, ठीक है। इस जगह आपका स्टॉप लॉस होगा पैंतीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये का, ठीक है। इस जगह आपका स्टॉप लॉस भी मैंने आपको बता दिया है। देखिए, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। काफ़ी बढ़िया कॉल आपको दिए जाते हैं बिल्कुल फ्री में। अब देखिए, अब मैंने आप सभी के सामने वन आवर्स का चार्ट ओपन किया है, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आप अभी तक पूरी वीडियो देख रहे होंगे। यहाँ पे देखिए, अब मैं इन चार्टों को नंबर दे देता हूँ। ये देखिए, ये पहला नंबर, ठीक है, इसका भी अगर मैं बात करूँ तो ये भी पहला नंबर, ये दूसरा नंबर, ठीक है, और ये आपका दूसरा नंबर, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे पहले नंबर में अगर आप देखोगे जब पूरा देखिए मूवमेंट हुआ था और पहले नंबर में ही इस जगह आपको गिरावट देखने को मिली थी। इस जगह अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी देखिए एक अच्छा पैटर्न बना, फिर इस मूवमेंट से आपको गिरावट देखने को मिली। यहाँ से हमने बात की थी, देखिए आप मेरी 28 तारीख, 29 तारीख और 2 तारीख की वीडियो जाके देख सकते हो। वहाँ पे मैंने बात की थी कि इसमें गैप नहीं दिखाई दे रहा है। देखिए इसमें आपको एक भी गैप नहीं दिखाई देगा, पूरा गैप इसमें फिल हुआ है उसी दिन। यहाँ पे भी अगर आप देखोगे गैप नहीं देखने को मिलेगा। देखिए बाजार में कोई भी गैप नहीं देखने को मिल रहा, बिल्कुल बाजार एक अच्छी तेज़ी में। और सबसे अच्छी बात जो मुझे दिखाई देती है, आपका जो बाजार ओपन होता है नौ पंद्रह पे, नौ पंद्रह से लेके आपका तीन तीस पे जो आपका बाजार काम होता है उसमें आपको तेज़ी दिखाई दी है। अगर उसमें तेज़ी हुई है, स्क्रीन पे तेज़ी हुई है, ये काफ़ी अच्छी बात है। स्क्रीन पे तेज़ी होना काफ़ी अच्छी बात है। अब यहाँ पे देखिए इसने जैसे ही इस वाले कॉलम को ब्रेक किया, जो कि मैंने आपको बताया था पैंतीस हज़ार दो सौ, पैंतीस हज़ार का ये कॉलम था आपका, पैंतीस हज़ार के कॉलम को पार किया, बड़ी तेज़ी, यानी हज़ार पॉइंटों की तेज़ी, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या देखना है, यहाँ पे आपको देखना मिल रहा है कि ये अगर इस, इस कॉलम को पार करता है, देखिए जैसे कि इस जगह, इस जगह सौ पॉइंटों का जैसे कि हमने कुशन लिया था, इस जगह छत्तीस हज़ार दो सौ से लेके आपका छत्तीस हज़ार तीन सौ के लेवल को पार करता है। वैसे तीन सौ को अगर पार कर जाए तो बहुत गुड, काफ़ी अच्छी बात है, ठीक है। इसको तो हम राइट बोलेंगे, अगर इसको पार कर जाता है इंटरडे में तो काफ़ी ज़बरदस्त तेज़ी आएगी। छत्तीस हज़ार दो सौ के ऊपर टिक जाता है तो अच्छी बात है। देखिए अभी छत्तीस हज़ार दो सौ पर टिक नहीं रहा है बाज़ार। सबसे बड़ी बात है कि आपका बाज़ार जो एक कैंडल है, जाता ज़रूर है जी दो सौ के आसपास, लेकिन उस पर क्लोजिंग नहीं देता, क्लोजिंग नहीं देता, आता है नीचे और फिर वहाँ पे क्लोजिंग देता है। जैसे कि आप देख लीजिए आज आपका बाज़ार गया ज़रूर है इस जगह छत्तीस दो सौ के आसपास, लेकिन इसने क्लोजिंग जो दी है इस जगह छत्तीस हज़ार, इस जगह देखिए एक सौ चालीस के आसपास की इसने क्लोजिंग दी है। तो इसको क्लोजिंग देना पड़ेगा, अगर ये क्लोजिंग नहीं देगा जब तक इसमें काम नहीं बनेगा। बाकी जो लेवल मैंने आपको बताया वो ध्यान दीजिए। सपोर्ट पे आता है बाइंग कीजिए, रजिस्टेंट पे जाता है सेल कीजिए। छत्तीस हज़ार तीन सौ और छत्तीस हज़ार दो सौ के लेवल के आसपास ये पार कर जाता है तो भी बाइंग कीजिए इसमें सीई, ठीक है। डरना नहीं है, देखिए अगर ये लेवल को पार करेगा ना, लिख लेगा, तेज़ी लिख लेगा, बहुत ज़बरदस्त तेज़ी आएगी इसमें, लेकिन लेवल को बिल्कुल ध्यान दीजिए। एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक मैं पी का और बता देता हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग सीई में काम करना पसंद नहीं करते, काफ़ी लोग इस जगह पीई में काम करना पसंद करते हैं, ठीक है। पीई के लिए बता देता हूँ कि अगर आपको इस जगह छत्तीस हज़ार का लेवल टूटते हुए दिखाई देता है, नीचे की साइड, नीचे की साइड अगर ये लेवल टूटते हुए दिखाई देता है, जब भी आप इस जगह पीई में बाइंग कर सकते हो और दो सौ रुपये का आपका टारगेट होगा। अब दो सौ रुपये का कितना, पैंतीस हज़ार आठ सौ के समथिंग का आपका टारगेट हो सकता है। इसमें भी आप बिल्कुल स्टॉप लॉस लगा के रखिए पचास से साठ पॉइंटों के आसपास का, ठीक है, क्योंकि तेज़ी के मार्केट में शॉर्ट करना काफ़ी ज़्यादा रिस्की होता है। इस चीज़ को बिल्कुल समझ के काम कीजिए, ठीक है। अब देखिए वन डे का चार्ट ओपन किया, वन डे के चार्ट पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए, मैं ये इतनी बात क्यों कह रहा हूँ आपसे, छत्तीस हज़ार दो सौ, छत्तीस हज़ार दो सौ क्यों कह रहा हूँ मैं बार बार, इसलिए कह रहा हूँ भाई, ये कॉलम देखिए, ये आपके सामने ये छत्तीस हज़ार दो सौ, ठीक है, और ये नीचे का आपका पूरा इस जगह पैंतीस हज़ार छः सौ। अगर आप इसकी रेंज की बात करोगे, दो दिन से ये पता है इसके ऊपर नहीं जा रहा है, देखिए इसके नीचे नहीं जा रहा है, सॉरी पैंतीस हज़ार, देखिए ये आपका लेवल है पैंतीस हज़ार आठ सौ, ठीक है, ये आपका बहुत मजबूत लेवल है पैंतीस हज़ार छः सौ। मैंने तो इस जगह भी बाइंग करने की राय दी थी आपको सीख में, लेकिन जिन लोगों ने किया उन लोगों ने किया है। ये आपका काफ़ी अच्छा सपोर्ट है ये वाला कॉलम। ऊपर का अगर आप देखोगे तो ऊपर का देखिए ये रजिस्टेंस है जी, देखिए देखिए कितनी बार कितनी बार कोशिश की है बाजार ने इस जगह, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार कोशिश की है बाजार ने इस जगह इसको पार करने की। इस जगह देखिए छत्तीस हज़ार दो सौ के लेवल पे। अब इसमें एक बार क्या हुआ था कि भाई छत्तीस हज़ार दो सौ आ चुका था, देखिए यहाँ पे आ चुका था, इस लेवल पे भी आ चुका था और दो लेवल पे आ चुका था, ठीक है। लेकिन जहाँ पे जिन लोगों ने बाइंग किया वो लॉस में गए, किस में गए, लॉस में गए। अब इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि क्लोजिंग देना दीजिए, क्लोजिंग नहीं देगा ना ये तब तक इसके ऊपर जब तक काम नहीं बनेगा। इसके ऊपर जैसे ही क्लोजिंग देगा ना, फिर इसमें देखिए खुला नीला आसमान आपको देखने को मिलेगा। और जो मैंने आपको बताया कि आराम से फिर इसमें छत्तीस हज़ार छः सौ के लेवल देखने को मिल सकते हैं।
लेकिन कब मिलेगा भाई? जब इसके ऊपर निकल जाएगा, या फिर नीचे के लेवल पे बाइंग कीजिए जो मैंने आपको बताया है इस जगह। आपने एक चीज़ और नोटिस की, जब मैंने आपको बोला था इस जगह छत्तीस हज़ार को जो तोड़ेगा मार्केट तो आपको पीई बाइंग करना है, बिल्कुल अभी बताया था मैंने, ठीक है। टारगेट कितना दिया था? 200 पॉइंट का। 200 का ही क्यों दिया आपने, इसको नोटिस किया? 200 का ही क्यों दिया? 200 का मैंने इसीलिए दिया है क्योंकि 200 के आसपास फिर इसमें सपोर्ट है जो कि पैंतीस हज़ार आठ सौ का, पैंतीस आठ सौ तक ही मैंने बोला था ना, इस जगह फिर सपोर्ट है। फिर यहाँ पे आप सी की बाइंग कर सकते हो पैंतीस आठ सौ पे, जी आपका सपोर्ट है। देखिए मैं अब फिर से इसका कलर चेंज कर देता हूँ, J support, J support, J support, J support, पैंतीस आठ सौ सपोर्ट, ठीक है। पैंतीस, छत्तीस हज़ार टूटेगा तो दो सौ पॉइंट की गिरावट, फिर आपका पैंतीस हज़ार आठ सौ तक आ जाएगा। छत्तीस हज़ार को ऊपर पार करेगा प्लस क्लोजिंग देगा, बढ़िया तेज़ी देखने को मिलेगी। कम से कम जो तेज़ी देखने को मिलेगी चार सौ पॉइंट के आसपास की देखने को मिलेगी, जो कि छत्तीस छः सौ के आसपास जाएगी। एक एक बात मैंने आपको क्लियर किया है, अगर आपने वीडियो पूरा देखा है तो समझ में आएगा, नहीं देखा नहीं समझ में आएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आपके मन में कोई सवाल है तो वो मुझे जो बताइए। जय हिंद, वंदे मातरम।